नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल RK_News Update पर आपका स्वागत है। दोस्तों बात करेंगे group D waiting list से संबंधित ESP कोटे के लिए जो है 8 मार्च को नोटिस जारी किया गया है। क्या कुछ पूरा मामला है इसके बारे में बात करेंगे और वीडियो को थोड़ा ध्यान से समझें, आपको कमेंट करने की आवश्यकता नहीं रहेगी। बात करेंगे नॉर्मल एक्स सर्विसमैन और Pwd waiting list के बारे में भी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ESP के बारे में कि पूरा मामला क्या है, कब तक आपको डिपार्टमेंट अलॉट कर दिए जाएंगे। तो जो है सर, सरकार चाहती है, HSSC CS office ये चाहता है कि जो डिपार्टमेंट है वो आपको 31 मार्च से पहले पहले अलॉट किए जाएं, ताकि और इसी के लिए ये है जो नोटिस है जारी किया गया है। नोटिस के अंदर स्पष्ट लिखा गया है कि जो छह सौ सत्तावन कैंडिडेटों की जो स्क्रूटनी हुई थी 21 दिसंबर को हुई थी वो, और जो चौबीस अट्ठाईस कैंडिडेटों के लिए जो स्क्रूटनी हुई है 2 मार्च, 3 मार्च, 4 मार्च और 5 मार्च को, इस, इस लिस्ट के चौबीस अट्ठाईस के और छह सौ सत्तावन के जितने भी कैंडिडेट एब्सेंट हैं वो सभी अपनी स्क्रूटनी 21 मार्च को करवा लें, उसके बाद कोई मौका नहीं दिया जाएगा। 9 बजे अपने एड्रेस पर पहुंच जाएं और उसके बाद कोई मौका नहीं दिया जाएगा। अगर किसी ने स्क्रूटनी के दिन कोई नहीं गया है और बाद में HSSC जाके उसने अपने डॉक्यूमेंट दिए हैं, अपनी जो है प्रेजेंट दिखाई वहाँ पे, तो उस वो भी 21 तारीख को पहुँचे, उसको स्क्रूटनी करवानी होगी, स्पष्ट लिखा गया है ये। तो 21 मार्च को जो है सभी को टाइम दे दिया गया है। अब बात करते हैं नोट की, जो नीचे नोट लिखे गए हैं। फर्स्ट कॉलम में यही लिखा गया है कि जो पॉलिसी है 25/5/2018 उसके अनुसार ही आपका ग्रेडेशन सर्टिफिकेट बना होना चाहिए। सेकंड जो पॉइंट है वो लिखा गया है कि एडवर्टाइजमेंट से पहले आप खेले हों। फर्स्ट कॉलम के अंदर दो ये बातें लिखी गई हैं। सेकंड कॉलम के अंदर जो बात लिखी गई है वो ये लिखी गई है कि HSSC चाहता है, CS ऑफिस यही चाहता है कि 31 मार्च से पहले पहले आपको डिपार्टमेंट अलॉट किए जा सकें, तो इस कारण से 31 मार्च तक आप अपनी स्क्रूटनी करवाएं। और अगर आपके पास अगर कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, ग्रेडेशन सर्टिफिकेट नहीं बनता है, तो भी आप अपनी प्रेजेंटेशन अपनी दे सकते हैं वहाँ पे कि हमारे पास यही डॉक्यूमेंट नहीं है, क्योंकि आपको भी पता है डीए जो डिपार्टमेंट ने है टाइम दिया हुआ है कि 31 मार्च तक जो है, अभी कन्फ्यूजन भी इसी मामले में हो रहा है कि 31 मार्च तक का तो टाइम दिया हुआ है, तो अगर आप ग्रेडेशन बनवाने के लिए अप्लाई कर चुके हैं तो कोई समस्या नहीं है। 31 मार्च को जो स्क्रूटनी होगी आप उसमें अपनी प्रेजेंटेशन दे सकते हैं कि मैंने अप्लाई कर रखा है, डीएस ऑफिस में मैंने अप्लाई कर दिया है, बहुत जल्द मेरी ग्रेडेशन बन जाएगी, तो वहाँ पे अपनी प्रेजेंटेशन दे सकते हैं। समाधान आपका भी होगा, अगर आप फर्जी नहीं है तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। थर्ड कॉलम की बात करें तो थर्ड कॉलम में स्पष्ट यही बात लिखी गई है कि जो पहले छह सौ सत्तावन वाली लिस्ट में से और चौबीस अट्ठाईस कैंडिडेट वाली लिस्ट में से जो एब्सेंट थे उन्हीं को ये मौका दिया गया है। उसके बाद HSSC की साइट पर ये लिस्ट भी डाल दी गई है, ये नोटिस साइट पर है, ये जानकारी दी गई है। तो मुख्य मुद्दा यही रहेगा कि सभी एबसेंटी कैंडिडेटों को मौका दे दिया गया है, घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर ग्रेडेशन नहीं भी बनी है तो भी इस मार्च मार्च में आपकी ग्रेडेशन बन जाएगी। इकतीस, इक्कीस मार्च को पहुंच के अपनी जो है स्क्रूटनी जरूर करवा लें। वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो को शेयर कर लें, चैनल को कर लें सब्सक्राइब। थैंक यू दोस्तों।